Welcome students, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel study skill success पर। तो फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में हम बात करेंगे नीट 2020-21 को लेकर। एक बिग गुड न्यूज़ है फॉर द मेडिकल स्टूडेंट्स के लिए कि अब जो है डॉक्टरों की भरमार अपने को देखने को मिल सकती है। अब ऐसा क्यों बोला गया है वो तो भाई न्यूज़ देखकर ही पता चल पाएगा। तो देखते हैं आज की आपके लिए जो इम्पोर्टेंट न्यूज़ है वो क्या है। नीट के जो स्टूडेंट्स हैं या फिर मेडिकल लाइन से रिलेटेड जो भी स्टूडेंट्स हैं या फिर जो भी पर्सनस हैं, तो वो इस वीडियो को एक बार ज़रूर देखें, क्योंकि ये वीडियो उन सभी के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंस जो है वो होने वाली है हर एक पर्सन के लिए। ठीक है, तो शुरू करते हैं आज का वीडियो और देखते हैं कि ऐसा क्यों बोला गया है डॉक्टर्स के लिए। तो देख लेते हैं क्या बोला गया है कि हिमाचल की ये न्यूज़ है कि हिमाचल के जो इंदिरा गांधी मेडिकल कॉलेज है, शिमला, आईजीएमसी, नाहन, नरचौक, टांडा, हमीरपुर और चंबा, इन मेडिकल कॉलेजों में 109 विशेषज्ञ डॉक्टरों की तैनाती हो गई है और हर कॉलेज में 15 से 20 विशेषज्ञ डॉक्टर भेजे गए हैं। प्रदेश सरकार ने जो इन डॉक्टर्स को जीडीओ से पदोन्नत कर सीनियर रेजिडेंट डॉक्टर बनाया है। मेडिकल कॉलेज में डॉक्टरों की भारी कमी चल रही है। ऐसे में प्रदेश सरकार ने शिमला मेडिकल कॉलेज और टांडा से अन्य मेडिकल कॉलेजों के लिए डॉक्टर जो है वो शिफ्ट किए गए थे। ठीक है, आगे क्या बोला गया है कि अब नई तैनाती से मरीजों को राहत मिलेगी। इन डॉक्टर में anatomy, biochemistry, blood bank, cardiology, community community medicine, general medicine, dermatology, nephrology, neurology, orthopaedics और आदि विभागों के विशेषज्ञ डॉक्टर जो है वो शामिल है। स्वास्थ्य मंत्री विपिन सिंह परमार ने बताया कि रिक्त पदों को भरा जा रहा है और मेडिकल कॉलेज में विशेषज्ञ डॉक्टर तैनात किए जा रहे हैं। जो चंबा में डॉक्टर सेवाएं देंगे, इन डॉक्टर्स को जो पंद्रह हज़ार है वो अतिरिक्त दिए जाएंगे। अब ये क्यों, तो वो भी देख लेते हैं। तो चंबा मेडिकल कॉलेज में सेवाएं देने वाले डॉक्टर्स को वेतन के साथ पंद्रह हज़ार रुपये अतिरिक्त इंसेंटिव मिलेगा। डायरेक्टर ऑफ हेल्थ सर्विस की ओर से आदेश के मुताबिक पहले साल में इन डॉक्टर को पचपन हज़ार रुपये फिक्स प्रति महीना, दूसरे साल में fifty seven fifty seven thousand रुपये फिक्स प्रति महीना और तीसरे साल में साठ हज़ार रुपये फिक्स प्रति महीना तनख्वाह जो है वो निर्धारित की गई है। ठीक है, तो फ्रेंड्स ये जो है कि डॉक्टर्स की कमी को देखते हुए जो हिमाचल प्रदेश के मैंने आपको कॉलेजेस बताए उनमें बहुत से डॉक्टर्स को शिफ्ट किया गया है, जिनसे मरीजों को अब राहत मिलना शुरू हो गई है। 109 डॉक्टर विशेषज्ञ हैं जिनको अलग अलग मेडिकल कॉलेजेस में, हर मेडिकल कॉलेज में 15 से 20 जो डॉक्टर्स हैं उनको शिफ्ट किया गया है। तो जल्दी जो यहाँ के प्रदेश के जो हालात हैं वो सुधरे हुए हमें नजर आएंगे। तो काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये वीडियो है और काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट, उससे भी ज़्यादा इंपॉर्टेंट ये न्यूज़ है जो आपके लिए थी। उम्मीद करता हूँ वीडियो आपको अच्छी लगी होगी और न्यूज़ पूरी जो है वो समझ में आई होगी।
कि किस, क्यों इन डॉक्टर्स को वहाँ पे शिफ्ट किया गया है, क्योंकि वहाँ पे प्रदेश के जो गवर्नमेंट है उसको डॉक्टर्स की जो कमी है वो नज़र आ रही थी बड़ी मात्रा में, तो इसलिए इन डॉक्टर्स को वहाँ पे शिफ्ट किया गया है। और जो एक मैंने कोड जो मैं आपको मेडिकल कॉलेज बताया जिसका नाम चंबा था, तो वहाँ पे जो डॉक्टर्स सेवाएं देंगे उनको पंद्रह हज़ार रुपये जो अतिरिक्त है वो वेतन मिलेगा। तो फ्रेंड्स ये थी इंपॉर्टेंट इन्फॉर्मेशन। तो मिलते हैं एक और नए वीडियो के साथ, एक और नई अदर इन्फॉर्मेशन के साथ। तब तक के लिए good luck and have a nice day.